नमस्कार बच्चों, आज हम लोग आर एस अग्रवाल Class 12 का मैथ सॉल्व कर रहे हैं और आज हमारा चैप्टर है Matrix and Determinant। ठीक है बच्चों, और आज हम लोग इसका Objective Questions सॉल्व करने वाले हैं। पिछले पिछले वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 25 तक सॉल्व कर लिया था। आज हम लोग 26 से लेके 53 तक का सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलो शुरू करते हैं। तो चलो देखो, हमारा जो 26 क्वेश्चन है, 26 नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है A and B are invertible matrix. A और बी अपने आप में इन्वर्टिबल Matrix है। इन्वर्टिबल कहने का मतलब होता है कि Matrix का इन्वर्स निकाल सकते हैं। ठीक है बच्चों, ऑफ सेम ऑर्डर बोल रहा है, सेम ऑर्डर का इन्वर्टिबल Matrix है, तो ए बी इन्वर्स क्या होगा? तो बहुत सिंपल सा बात है कि ए बी का जो इन्वर्स होता है ना, ए बी का जो इन्वर्स होता है वो क्या होता है, ये डेफिनेशन है, बी इन्वर्स ए इन्वर्स होता है। ठीक है बच्चों, बी इन्वर्स ए इन्वर्स, तो ए बी का इन्वर्स होता है B inverse A inverse. Option D जो है हमारा वो सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो 27 क्या है, A and B are two non zero square matrix. कह रहा है कि ए और बी जो है वो दो नॉन जीरो स्क्वायर Matrix है और सेम ऑर्डर का, और साथ में क्या है, ए बी जीरो ही है। ए बी जो है वो जीरो है, मतलब ए जो है ना अपने आप में जीरो Matrix नहीं है, बी भी अपने आप में जीरो Matrix नहीं है, और साथ में बोल रहा है कि ए बी जो है वो जीरो Matrix है, है ना। ए बी कितना है हमारा, जीरो Matrix है। तो सिंपल बात है, ये तभी पॉसिबल होता है, ध्यान देना ये, कि ए जीरो Matrix नहीं है, बी जीरो Matrix नहीं है, but A B, A B का जो प्रोडक्ट है वो जीरो Matrix है। ये तभी पॉसिबल होता है जब Determinant ए भी जीरो हो जाए और Determinant बी भी जीरो हो जाए। कहने का मतलब ए और बी दोनों सिंगुलर Matrix हो जाए तभी ये पॉसिबल है। ए और बी अगर दोनों सिंगुलर Matrix है तब जाके ए बी जो है वो जीरो Matrix हो जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन जो हमारा है वो बी ऑप्शन सही है। ठीक है बच्चों, तो 27 का बी सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो A is a square matrix, A क्या बोल रहा है, स्क्वायर Matrix है हमारा, और Determinant ए जीरो नहीं है, पहले से बोल दिया Determinant ए जीरो नहीं है, मतलब नॉन सिंगुलर Matrix है। और साथ में बोल रहा है कि A square minus A two I equal to O है, मतलब जीरो Matrix. तो देखो बच्चों, यहाँ से A square minus A plus two I, ये बोल रहा है जीरो Matrix, और अपने को क्या निकालना है, ए इनवर्स निकालना है। तो बस हम लोग सिंपली यहाँ पर क्या करने वाले हैं, पूरे Matrix को है ना पोस्ट मल्टीप्लीकेशन ए इनवर्स से कर देते हैं। पोस्ट मल्टीप्लीकेशन कहने का मतलब होता है बाद में, है ना, प्री का मतलब होता है पहले। तो जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे पूरे को तो यहाँ क्या आ जाएगा, A square into A inverse minus A into A inverse plus two I into A inverse, और जीरो Matrix के साथ किसी को भी अगर मल्टीप्लाई करो तो वो जीरो Matrix ही हो जाता है। तो अब देखो यहाँ से क्या आ गया हमारा, ए का पावर टू और ए का पावर माइनस वन, तो ए बचा, और ए डॉट ए इनवर्स तो आई होता है, अपने को पहले से पता है। अब प्लस टू, और थोड़ा ध्यान दो यहाँ से, ए इनवर्स है इंटू आई, आई के साथ किसी भी Matrix को मल्टीप्लाई करो वही Matrix हो जाता है, तो ये ए इनवर्स हो गया और ये पूरा जीरो Matrix के बराबर है। अब बहुत सिंपल बात है, अब यहाँ से देखो टू ए इनवर्स को इधर रख लेते हैं, बाकी को उधर लेके चलते हैं, तो माइनस आई था इधर आके प्लस आई हो जाएगा, और ए प्लस में था तो इधर आके माइनस ए हो जाएगा। और क्योंकि अपने को ए इनवर्स निकालना है तो वन बाई टू ले लो यहाँ पर, और ये आई माइनस ए, तो one by two I minus A, देख लो ध्यान से कौन सा ऑप्शन है हमारा, one by two I minus A, option जो है हमारा सी सही ऑप्शन है। ठीक है बच्चों, ऑप्शन जो हमारा है वो जो है वो सी सही ऑप्शन है, तो 28 का सी। ठीक है, चलो आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अच्छा क्या बोल रहा है कि ए एक, एक Matrix दिया हुआ है इज नॉट इन्वर्टिबल, इन्वर्टिबल नहीं है मतलब इसका इन्वर्स पॉसिबल नहीं है। और अपने लोगों को पता है कि किसी भी Matrix का इन्वर्स कब पॉसिबल नहीं होता है, अगर उसका Determinant जीरो हो जाए। तो ये जब इन्वर्टिबल नहीं है, नॉट इन्वर्टिबल है, तो जरूर इसका Determinant ए जो है वो जीरो रहा होगा। अच्छा, तो इसका मतलब अगर Determinant ए जीरो रहा होगा तो इसका one lambda two one two five two one one, इसका Determinant जो है ना वो जीरो रहा होगा। तो इसको बस सॉल्व कर देना अपने को, देख लेना लैम्डा का वैल्यू आ जाएगा। अगर हम लोग आर वन पर एक्सपेंड करते हैं तो वन इंटू ये रो कैंसिल है ना, और ये कॉलम भी कैंसिल हो जाएगा, तो क्या हो गया हमारा टू वन जा टू माइनस फाइव, पहला रो का तो काम खत्म हो गया हमारा। अब फिर ये लैम्डा माइनस लैम्डा, तो ये लैम्डा वाला अपना रो अपना कॉलम डिलीट कर लेगा, तो वन वन जा वन और माइनस फाइव टू जा टेन। ठीक है बच्चों, तो ये यहाँ से ये ख़त्म, फिर प्लस टू हो गया तुम्हारा यहाँ से, ये अपना रो और अपना कॉलम डिलीट कर लेगा, यहाँ से हो जाएगा वन वन जा वन और टू टू जा फोर, और ये ज़ीरो के बराबर है। तो ये आई यहाँ पे तो वन है हमारा, one into minus three minus lambda into minus one nine plus two into minus three equals to zero. तो फाइनली देख लो क्या आ रहा है हमारा, minus three minus minus plus nine lambda और minus six equals to zero. तो यहाँ से हो गया minus nine plus nine lambda equals to zero. तो यहाँ से नाइन लैम्डा इक्वल्स टू हो गया नाइन, और इस तरह से लैम्डा का जो वैल्यू आ रहा है वो वन आ रहा है। लैम्डा का जो वैल्यू आ रहा है वो क्या आ रहा है हमारा वन। ऑप्शन जो है ना हमारा बी सही आंसर है ट्वेंटी नाइन का। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी, क्या करना है अपने को, ए इनवर्स निकालना है। अपने को क्या करना है, ए इनवर्स निकालना है। तो बहुत सिंपल होता है ए इनवर्स निकालना। क्या होता है अब जान लो, ए इनवर्स, ए इनवर्स क्या होता है, वन बाय Determinant ए ऐसा इंटू एडजॉइंट ए होता है। तो इसमें ना थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, है ना। तो Determinant ए तो निकाल लो तुम जल्दी से। तो अगर इस ए का Determinant ए निकालते हो, और ये चीज़ हम बताए भी थे कि एडजॉइंट ए निकालना बहुत आसान है, तो आप ऐसे भी कर सकते हो। Determinant ए इसको डायरेक्ट निकाल रहे हैं हम लोग, वन बाई Determinant ए, तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो cos theta into cos theta cos square theta हो जाएगा, और पूरा ए इनवर्स ही निकाल देते हैं। तो A inverse one by determinant A, determinant A निकाल रहे हैं, और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो minus minus plus sine theta into sine theta sine square theta आ गया। और एडजॉइंट ए के लिए हम क्या बोले थे, एडजॉइंट ए के लिए बोले थे हम लोग क्या कि इसको आपस में इंटरचेंज, जो रो होता है ना, डायगोनल एलिमेंट होता है, इसको आपस में इंटरचेंज करना है। इस दोनों को आपस में इंटरचेंज कर लो, और जब इंटरचेंज करेंगे तो कुछ नहीं, दोनों कॉस ही है तो ये भी कॉस हो जाएगा कॉस थीटा, और यहाँ भी हो जाएगा कॉस थीटा, और बाद बाकी जो तुम्हारा ये जो बचा नॉन डायगोनल एलिमेंट, इसमें माइनस सेम, उसका साइन चेंज कर दो, तो माइनस साइन थीटा है तो ये बन गया साइन थीटा, और ये बन जाएगा माइनस साइन थीटा। तो ये तो क्या आ गया तुम्हारा वन बाई ये वन आ गया, भूल जाओ। ये क्या बचा तुम्हारा, ये वाला हो गया तुम्हारा कॉस थीटा और साइन थीटा, और ये है तुम्हारे पास माइनस साइन थीटा, और ये है तुम्हारे पास कॉस थीटा। ठीक है बच्चों, तो ये आ गया तुम्हारा, तो ये वन वन है, इसका तो लिखो ना लिखो एक ही बात है। तो ए इनवर्स तो ये आ गया, बोल रहा है वो किसके बराबर है, ए के बराबर है, नहीं जी ए के बराबर नहीं है, तो ये ऑप्शन गलत है। माइनस, अगर माइनस ए कर लेते हैं, माइनस कॉमन लेंगे तो यहाँ भी माइनस, यहाँ भी माइनस, यहाँ भी माइनस, यहाँ प्लस, तो ये भी मेरा सही नहीं है। एडजॉइंट ए निकाल के देख लो, एडजॉइंट ए निकालेंगे तो वापस से क्या आ जाएगा, वापस से अगर इसका एडजॉइंट ए निकालो, वापस से इसका एडजॉइंट ए निकालो, एडजॉइंट ए, तो हम लोग को तो एडजॉइंट ए निकाल ही लिया है ना, तो यही वाला तो एडजॉइंट ए है, ये तो बाकी वन हो ही गया हमारा, ये वाला चीज़ ही तो एडजॉइंट ए है, है ना, यही चीज़ एडजॉइंट ए है हमारा। ठीक है बच्चों, तो ये एक्चुअली में एडजॉइंट ए है, एडजॉइंट ए, ठीक है, ये एडजॉइंट ए है हमारा। समझ में आया बच्चों? तो हमारा ऑप्शन जो है वो सी सही ऑप्शन है। ठीक है, थर्टी का सी ऑप्शन सही है, एडजॉइंट ए ही तो ये निकाले थे हम लोग ये वाला, क्योंकि होता है ना A inverse equal to one by determinant A into adjoint A, तो Determinant ए तो वन ठहरा, तो खाली क्या बच गया एडजॉइंट ए, इतना निकालने की जरूरत भी नहीं थी हम लोगों को, यहीं से आंसर आ रहा था। A inverse equal to one by determinant A into adjoint A, determinant A तो हमारा क्या आ गया वन आ गया, और इधर बचा एडजॉइंट ए, तो एडजॉइंट ए ही हमारा, ये तो वन है ना, यहाँ से देखो one by one into adjoint A, तो हमारा आंसर एडजॉइंट ए आ गया सी। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं थर्टी वन पर। देखो थर्टी वन क्या बोल रहा है, Matrix ए दिया हुआ है और बोल रहा है ये क्या है तुम्हारा आइडेम्पोटेंट है या ऑर्थोगोनल है या निलोपोटेंट है, ये चेक करना है अपने को। तो सिंपल बात जान लो, हम लोग ना आ, सबके बारे में एक बार देख लेते हैं कि निलोपोटेंट कब होता है, नीलपोटेंट ये कब होता है, इसके बारे में जान लो। नीलपोटेंट, नीलपोटेंट कब होता है? जब अगर ए का square equals to zero matrix हो जाए तो उसको नीलोपोटेंट Matrix बोलते हैं, है ना, नीलपोटेंट Matrix बोलते हैं जब A square equals to zero matrix होता है। आइडेम्पोटेंट कब बोलते हैं? आइडेम्पोटेंट, आइडेम्पोटेंट कब बोलते हैं? जब A square equals to A हो जाए तो आइडेम्पोटेंट बोलते हैं। और ऑर्थोगोनल कब बोलते हैं? ऑर्थोगोनल कब बोलते हैं? जब ए इंटू ए का ट्रांसपोज बराबर ए का ट्रांसपोज इंटू ए बराबर आई हो जाए। तो बस ये याद रखना है। तो सिंपली हम लोगों को ए स्क्वायर चेक करके देख लेना चाहिए, क्योंकि दोनों में ए स्क्वायर का ही डिमांड है। तो पहले ए स्क्वायर देख लेते हैं। तो इसको ए स्क्वायर अगर कर रहे हैं तो दो बार multiply, A B B square minus A square minus A B into A B B square minus A square minus A B. अब कर लो इसको मल्टीप्लाई, तो A B into A B, A square B square, है ना, माइनस ये इसको B square minus A square, तो minus A square B square. फिर देखो पहला रो दूसरा कॉलम ए बी क्यूब, फिर इसको इसके साथ तो माइनस ए बी क्यूब, फिर दूसरा रो पहला कॉलम, दूसरा रो पहला कॉलम, तो minus A square into A B, तो माइनस ए क्यूब बी, फिर यहाँ से minus minus plus A cube B, है ना, और फिर दूसरा रो दूसरा column minus A square B square, और यहाँ से इसको इसके साथ तो minus minus plus A square B square. तो देखो सब कट जा रहा है, सारा ही कट गया, है ना, सारा ही कट गया, सब कट गया, तो जीरो Matrix आ रहा है ना, zero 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 matrix आ गया। इसका मतलब वो नीलपोटेंट Matrix है। ऑप्शन सी हमारा सही है, थर्टी फर्स्ट का सी। ठीक है बच्चों, चलो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब यहाँ भी वही चीज है, क्या है तुम्हारा Matrix ए दिया हुआ है, उसके बाद बोल रहा है ये नॉन सिंगुलर है, आइडेम्पोटेंट है, नीलोपोटेंट है, ऑर्थोगोनल है। तो थर्टी टू को भी हम लोग देख लेते हैं। तो देखो अभी ए है, अच्छा पहले तो देख लेते हैं स्क्वायर करके, फिर नॉन सिंगुलर मतलब उसका डिटर्मिनेंट भी निकाल लेंगे। अगर देख लेंगे डिटर्मिनेंट अगर हमारा जीरो नहीं हुआ तो वो नॉन सिंगुलर हो जाएगा। और ए स्क्वायर एक बार कर लेते हैं, देख तो क्या होता है। तो ए स्क्वायर करने का मतलब हो गया, यहाँ से करो टू माइनस टू माइनस फोर, थोड़ा लेंदी होगा, माइनस वन थ्री और ये फोर हो रहा है, वन माइनस टू और माइनस थ्री हो रहा है। और यहाँ से क्या है तुम्हारा two minus two minus four minus one three four और वन माइनस टू माइनस थ्री। ठीक है, चलो मल्टीप्लाई करके देखते हैं तो क्या आ रहा है, टू टू जा फोर, Minus minus plus two one जा two, minus plus minus four, ठीक है, तो ये फोर ये फोर तो कट गया, टू बचा। अब फिर देखो पहला रो दूसरा कॉलम, पहला रो दूसरा column, two into minus two minus four, minus two into three minus six, minus four minus minus plus two eight. फिर पहला रो तीसरा column, two into minus four minus eight, minus two into four minus eight, minus four into minus three plus twelve, ठीक है। फिर दूसरा रो पहला column, minus one into two minus two, three into minus one minus three, four into one four. फिर दूसरा रो दूसरा column, minus one into minus two two, three into three nine, four into minus two minus eight. फिर दूसरा रो तीसरा column, minus one into minus four four, three into four twelve, four into minus three minus twelve. फिर तीसरा रो पहला column, one into two two, minus two into minus one plus two, minus three into one तो वो आ रहा है माइनस थ्री, ये वाली चीज़ आ गई माइनस थ्री। अब फिर देखो तीसरा रो दूसरा column, one into minus two minus two, minus two into three minus six, minus three into minus two plus six. फिर देखो क्या आ रहा है, तीसरा रो तीसरा column, one into minus four minus four, minus two into minus four minus eight और minus three into minus three plus nine. तो अब देख लो यहाँ से, यहाँ पर पहला तो टू बचा, फोर और six minus ten eight minus two बचा, eight eight sixteen plus twelve तो minus sixteen plus twelve minus four बच रहा है, ठीक है, और minus three minus two minus five plus four minus one, nine two eleven, eleven में एट गया थ्री बचा, ट्वेल्व ट्वेल्व तो यहाँ से कट गया, क्या बचा फोर बचा, four two two four minus three one बच रहा है, माइनस सिक्स प्लस सिक्स कट गया माइनस टू बच रहा है, और twelve minus twelve plus nine minus three बच रहा है। तो एक तरह से देखो ये पूरा का पूरा ए ही आ रहा है, तो क्या हो गया A square equals to A आ गया, और हमको पता है कि अगर A square equals to A आ जाए तो उसको आइडेम्पोटेंट Matrix बोलते हैं। तो ऑप्शन बी जो हमारा है वो सही है, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाँ देखो A is a singular matrix, A क्या है तुम्हारा सिंगुलर Matrix है। सिंगुलर Matrix का मतलब होता है Determinant ए जीरो। तो यहाँ पर एक बात तो पहले से दिया हुआ है Determinant A equals to zero, और अपने को पता है A into adjoint A equals to क्या होता है Determinant ए आई। तो Determinant ए तो जीरो है, जीरो इंटू आई तो क्या हो जाएगा जीरो Matrix हो जाएगा, तो नल Matrix बोल दो, तो थर्टी थ्री का बी हमारा सही ऑप्शन है, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
अब देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पर ए टू रोड स्क्वायर Matrix है और ए इंटू एडजॉइंट ए इतना दिया हुआ है। तो पहले से दिया हुआ है ए इंटू एडजॉइंट ए जो हमारा है वो है एट ज़ीरो ज़ीरो एट, ठीक है। तो ए इंटू एडजॉइंट ए को क्या बोलते हैं, डिटर्मिनेंट ए आई बोलते हैं हम लोग, है ना। अब इससे अगर एट कॉमन ले लो तो यहाँ बच रहा है वन जीरो जीरो वन, तो इसका मतलब ये हो गया क्या कि determinant A I equals to eight I आ गया, है ना। तो आई आई अगर छोड़ दो तो determinant A equals to eight आ रहा है, तो डिटर्मिनेंट एट का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारा, then value of determinant A is eight. Option B जो है हमारा थर्टी फोर का सही है, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अभी देखो ए दिया हुआ है और अपने को क्या करना है, ए इनवर्स का डैश निकालना, ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट निकालना है, ठीक है। तो ऐसे भी अपने को पता है, हम लोग को पता है A into A inverse equal to क्या होता है, आई होता है, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ पर डिटर्मिनेंट लगा दें इसका, A into A inverse equal to I का भी क्या हो गया डिटर्मिनेंट। तो अपने को पता है एक प्रॉपर्टी ए बी का अगर डिटर्मिनेंट करना है तो determinant A into determinant B होता है। तो ये आ गया determinant A into determinant A inverse, और आई का डिटर्मिनेंट वन आ जाता है। तो अगर अपने को क्या करना है, अपने को क्या करना है कि ए डिटर्मिनेंट ए का अगर हमको इनवर्स निकालना है, ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट निकालना है, तो आई का तो वन हो गया ना हमारा, आई का डिटर्मिनेंट वन, तो वन बाय डिटर्मिनेंट ए, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट ए निकाल लो यहाँ से, तो ए हमारे पास है माइनस दो तीन एक एक, और डिटर्मिनेंट ए अगर निकालेंगे तो इसको इससे माइनस टू माइनस थ्री, तो कितना आ रहा है माइनस फाइव, तो one by minus five equals to minus one by five बोल सकते हो आप। ऑप्शन बी हमारा सही ऑप्शन है, ठीक है बच्चों। तो थर्टी फाइव का ऑप्शन बी हो गया। चलो थर्टी सिक्स देखो ए दिया हुआ है और हमारे पास कुछ इक्वेशंस दिए हुए हैं। तो देखो इसमें ए स्क्वायर की जरूरत है अपने को, तो ए स्क्वायर तो पहले निकाल ही लो, तो वो होता है ए इंटू ए, तो three one seven five into A फिर से देख लो थ्री वन सेवन फाइव ये है। तो देखो फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से थ्री थ्री जा नाइन प्लस वन सेवन जा सेवन, थ्री वन जा थ्री, वन फाइव जा फाइव, और फिर second row first column seven three जा ट्वेंटी वन, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फिर second row second column seven one जा सेवन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। तो इस तरह से देखो हमारा जो ए स्क्वायर है वो क्या आ गया सिक्सटीन और थ्री फाइव एट और ट्वेंटी वन और थर्टी फाइव, फिफ्टी सिक्स सेवन और ट्वेंटी फाइव थर्टी टू, ये है हमारा। अब देखो यहाँ पर क्या है हमारा, since A square plus X I equals to क्या है तुम्हारा वाई ए है, तो चलो ए स्क्वायर तो हमारे पास पहले से गिवन है sixteen eight fifty six thirty two plus X I क्या है हमारे पास वन जीरो जीरो वन और इक्वल्स टू कितना है हमारा वाई ए, वाई और ए हमारे पास पहले से है थ्री वन सेवन फाइव ऐसा है। तो समझो यहाँ से देखो क्या आ रहा है यहाँ पर तुम्हारा sixteen eight fifty six thirty two और x से मल्टीप्लाई अगर हम लोग इसको कर लें तो x जीरो जीरो एक्स, ठीक है, और इधर क्या आ जा रहा है थ्री वाई वाई और सेवन वाई फाइव वाई। अब देखो इधर ऐड कर लेते हैं हम लोग, तो कितना आ गया sixteen plus X eight fifty six thirty two plus X और इधर क्या आ रहा है हमारा three Y Y seven Y और फाइव वाई। और अगर देखो यहाँ से तो साफ पता चल रहा है वाई का वैल्यू तो एट आ रहा है, यहाँ से भी ले सकते हो यहाँ से भी, है ना, सेवन एट या फिफ्टी सिक्स, तो हमारा वाई का वैल्यू तो एट आ गया। अच्छा, और दूसरा एक्स का वैल्यू निकालना है अपने को, तो यहाँ से अगर इसको हम लोग इसको बराबर कर लें इस वाले को, तो कितना आ रहा है तुम्हारा sixteen plus X equal to three Y, तो वाई के जगह रख दो थ्री इंटू एट, तो कितना आ रहा है ट्वेंटी फोर, और एक्स इक्वल टू कितना आ गया ट्वेंटी फोर माइनस सिक्सटीन, तो ये भी एट ही आ गया, एक्स का वैल्यू भी एट ही आ रहा है, तो एक्स और वाई दोनों ही एट एट आ रहा है, ऑप्शन है बी, एक्स और वाई दोनों ही एट, तो थर्टी सिक्स का बी ऑप्शन है हमारा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, थर्टी सेवन कह रहा है matrix A and B are anti commute. Anti commute का मतलब क्या होता है कि A B equal to minus B है, इसको एंटी कम्यूट बोलते हैं हम लोग, ठीक है, कि अगर कोई भी दो matrix A B equal to minus B हो जाए तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंटी कम्यूट बोलते हैं, ठीक है, ये याद रख लेना। चलो थर्टी एट पर आते हैं, एडजॉइंट ए, ए दिया हुआ एडजॉइंट ए, तो एडजॉइंट ए के बारे में बताए थे कि किसी का एडजॉइंट ए निकालना है तो इस दोनों को आपस में इंटरचेंज कर लो, तो ये आ गया थ्री टू, और इस दोनों जो बचा हुआ है इस दोनों का जो है ना साइन चेंज करना है, तो फाइव बन जाएगा माइनस फाइव और वन बन जाएगा माइनस वन, तो हमारा आंसर हो गया three minus five minus one two, three minus five minus one two.
ऑप्शन ए हमारा थर्टी ए का सही है। ठीक है बच्चों, तो ऐसे एडजॉइंट निकालो, थोड़ा जल्दी निकल जाता है। चलो आगे देखो क्या कह रहा है। ए दिया हुआ है, बी स्क्वायर Matrix है, ऑर्डर बोल रहा है A B equals to I. जैसे ही A B equals to I बोला, इसका मतलब बी इक्वल्स टू क्या होता है, ए का इनवर्स होता है, और ए का inverse one by determinant A into adjoint A. ठीक है बच्चों, तो वन बाई Determinant ए, तो Determinant ए तो यहीं से निकाल दो, यहाँ से थ्री टू जा six, minus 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 plus four, तो सिक्स और यहाँ पे माइनस फोर है ना, सिक्स और minus minus one into minus four तो फोर, तो सिक्स माइनस फोर तो ये टू आ रहा है, तो वन बाई टू ले लो और एडजॉइंट कर ली। तो अभी बताए हैं कि इस दोनों को आपस में चेंज करना है, डायगोनल एलिमेंट को आपस में चेंज करना है, तो ये हो गया तुम्हारा टू और ये हो गया तुम्हारा थ्री, और नॉन डायगोनल एलिमेंट का साइन चेंज करना है, तो ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा वन, और अगर आप इसको डिवाइड कर दो तो two by two one, four by two two और वन बाई टू और थ्री बाई टू। तो अपने को आंसर क्या दिख रहा है, सी, ऑप्शन सी जो हमारा है थर्टी नाइन का वो सही आंसर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये बहुत ही आ, आसान से है। A and B are invertible square matrix, तो ए बी का इनवर्स है ना, ये तो डेफिनेशन ही होता है, पहले भी बात कर चुके हैं कि ए बी का जो इनवर्स होता है वो बी इनवर्स ए इनवर्स होता है, तो ऑप्शन डी हमारा सही है। चलो फोर्टी के बाद फोर्टी वन पर, यहाँ भी वही है, ए दिया हुआ ए इनवर्स निकालना है, तो क्या हो जाएगा one by determinant A into adjoint A, तो Determinant ए तो यहीं से निकाल लेते हैं, तो थ्री टू जा सिक्स, अब minus minus plus one seven है ना, माइनस अब minus one into minus one तो माइनस वन हो गया, तो सिक्स प्लस वन सेवन, और एडजॉइंट ए निकालने के लिए क्या करना है, इस दोनों को आपस में इंटरचेंज करना है, तो ये वाला हो जाएगा थ्री, ये वाला आ जाएगा टू, और इस दोनों का साइन चेंज करना है, तो माइनस वन का वन और वन का माइनस वन, तो ऑप्शन आ गया हमारा three by seven, one by seven, minus one by seven, two by seven. ठीक है, तो देख लो कौन सा है, three by seven, one by seven, minus one by seven, option B हमारा सही है। ठीक है बच्चों, तो फोर्टी वन का ऑप्शन बी सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। यहाँ पर Determinant ए इक्वल टू दिया हुआ है हमारे पास थ्री और ए इनवर्स दिया हुआ है, तो देखो तो सबसे पहले हमारे पास ए इनवर्स जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है थ्री माइनस वन, और अपने को एडजॉइंट ए निकालना है, माइनस फाइव बाई थ्री और टू बाई थ्री दिया हुआ है। तो ए इनवर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, one by determinant A into adjoint A बोलते हैं हम लोग, और ये हो गया यही वाला चीज़ हमारा है ना, three minus one minus five by three टू बाई थ्री, और देखो तो डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू थ्री है तो वन बाई थ्री और एडजॉइंट ए, और इधर क्या है तुम्हारा, है ना, इतना लिखने का क्या फ़ायदा है हमारा, देख लो यहाँ से, क्योंकि ऑब्जेक्टिव भी तो बनाना है। ये डिटर्मिनेंट ए, इसके बदले में अपन लोग ना थ्री डाल देंगे, तो यहाँ पर इसके बदले में थ्री डाल दिए, ये थ्री इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा थ्री मल्टीप्लाई होके, थ्री थ्री जा नाइन माइनस थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री कट जाएगा, माइनस फाइव और ये टू, तो nine minus three minus five two, nine minus three minus five two, option B हमारा सही आंसर है फोर्टी टू का। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये भी, भी आ, कहता है ए इन्वर्टिबल Matrix है, ए इनवर्स इतना, तो ए निकाल लो। बहुत सिंपल बात है, अपने को क्या पता है कि ए इनवर्स का अगर इनवर्स कर दो तो वो ना ए होता है, कि ए का इनवर्स इतना है तो बोल रहा है ए निकालना है, तो अपने को पता है कि ए इनवर्स है और अगर इसका इनवर्स करो तो वो ए होता है। ए इनवर्स का इनवर्स करने पर वापस क्या आता है, ए आता है, तो आप क्यों ना ए का इनवर्स निकाल लो। ठीक है, ए का क्या करो, इनवर्स निकाल लो। तो ए का इनवर्स निकालना है, इसका इनवर्स, ए इनवर्स का इनवर्स निकालना है, तो सिंपल बात है वन बाय डिटर्मिनेंट, इसका डिटर्मिनेंट ले लो, तो यहाँ से देखो कितना हो रहा है, सिक्स थ्री जा एटीन माइनस फोर फाइव जा ट्वेंटी, ऐसा आ रहा है, और इसका एडजॉइंट कर लो। ठीक है, इसका एडजॉइंट कर लो तो क्या आ रहा है तुम्हारा, सिक्स थ्री को आपस में चेंज करो तो ये आ रहा है सिक्स, ये आ रहा है थ्री, और ये आ गया माइनस फोर, और ये आ गया माइनस फाइव, ये आ गया। तो यहाँ से क्या आ रहा है वन बाई माइनस टू, और ये माइनस टू है यहाँ पर, और six minus four minus five three, और मल्टीप्लाई करो six minus six by minus two minus three, और ये क्या आ रहा है टू, ये आ रहा है फाइव बाई टू, और ये आ रहा है माइनस थ्री बाई टू। तो ऑप्शन चेक करो क्या है, three minus two five by two minus three by two, option C हमारा सही आंसर है फोर्टी थ्री का। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये देखो ये क्या है तुम्हारा एक Matrix फंक्शन है। ठीक है, तो ए हमारे पास दिया हुआ है और एफ ए निकालना है, तो अगर हमारे पास एफ एक्स दिया हुआ है, क्या है two x square minus four x plus five, तो यहाँ से अगर हम लोग इसका एफ ए करते हैं तो एफ ए क्या आ रहा है टू ए स्क्वायर है माइनस फोर ए है प्लस फाइव है। ठीक है, तो ए स्क्वायर का मतलब होता है ए इंटू ए, तो ए क्या है हमारा वन और इसका ए फाइव आई हो जाएगा यहाँ पर फाइव है ना, Matrix जब भी होगा तो आई, तो ए स्क्वायर का आ गया one two four minus three, और यहाँ भी आ रहा है वन टू फोर माइनस थ्री, और अब देखो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा वन इंटू वन वन प्लस फोर टू जा एट, फिर वन टू जा टू माइनस सिक्स, फोर वन जा फोर माइनस ट्वेल्व, फोर टू जा एट प्लस नाइन, सही है। तो यहाँ से देखो कितना आ रहा है तुम्हारा nine minus four माइनस एट सेवनटीन। चलो सबका वैल्यू अब यहाँ एक एक करके डाल देते हैं। तो two A square nine minus four minus eight seventeen minus four, A का वैल्यू डालो वन टू फोर माइनस थ्री और फाइव आई का वैल्यू डालो वन जीरो जीरो वन। अब इसको सॉल्व करो, हमारा आंसर आने वाला है। तो यहाँ से कितना आ रहा है, नाइन टू जा एटीन माइनस एट माइनस सिक्सटीन और ये क्या है तुम्हारा सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, ठीक है। और यहाँ क्या आ रहा है माइनस वन फोर जा फोर एट फोर फोर जा सिक्सटीन फोर थ्री जा माइनस ट्वेल्व प्लस क्या आ रहा है तुम्हारा फाइव जीरो जीरो फाइव। अब इसको ऐड करना है, देख लेना है। देखो यहाँ से क्या हो गया, पहले वाला सबका यहाँ से एटीन और ये रहा यहाँ से माइनस फोर और ये यहाँ रहा से प्लस फाइव, ठीक है बच्चों। फिर दूसरा यहाँ से रहा माइनस एट, यहाँ से भी रहा माइनस एट और प्लस जीरो, यहाँ से है माइनस सिक्सटीन, यहाँ से भी है माइनस सिक्सटीन और प्लस जीरो, फिर यहाँ से thirty four minus minus plus twelve plus five. तो फाइनली देखो कितना आ रहा है हमारा, एटीन में फोर हटा दो, फोर्टीन प्लस फाइव नाइनटीन, ये minus eight minus eight minus sixteen, ये minus sixteen minus sixteen minus thirty two, और यहाँ से देखो क्या हो रहा है कि थर्टी फोर और ट्वेल्व फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स प्लस फाइव फिफ्टी वन। तो देखो तो कौन सा है nineteen minus sixteen minus thirty two fifty one, option B हमारा जो है वो सही ऑप्शन है फोर्टी फोर का, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फोर्टी फाइव ए दिया हुआ है और अपने को क्या निकालना है, A square minus four A निकालना है। तो चलो सबसे पहले तो आप ए स्क्वायर निकाल लो, तो A into A one four two three, यहाँ से भी वन फोर टू थ्री। अब देखो क्या आ रहा है तुम्हारा वन इंटू वन वन, फोर टू जा एट, वन फोर जा फोर और फोर थ्री जा ट्वेल्व और टू वन जा टू, थ्री टू जा सिक्स, फोर टू जा एट, थ्री थ्री जा नाइन, ऐसा। तो यहाँ से क्या आ रहा है हमारा नाइन और फोर और ट्वेल्व और फोर सिक्सटीन, टू और सिक्स एट और एट और नाइन सेवनटीन, ये आ रहा है। तो चलो ठीक है देख लेते हैं। अब A square minus four A equal to कितना आ रहा है नाइन सिक्सटीन एट सेवनटीन और माइनस फोर और ए की वैल्यू है वन फोर टू थ्री, ठीक है। तो यहाँ से देखो कितना आ रहा है हमारा नाइन sixteen eight seventeen minus four से मल्टीप्लाई करो तो फोर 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 जा सिक्सटीन, फोर टू जा एट और फोर थ्री जा ट्वेल्व। अब इसको जब माइनस करोगे तो नाइन में फोर गया, फाइव बचा, सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन जीरो हो रहा है, eight minus eight zero, seventeen minus twelve five. अगर फाइव बाहर निकाल लो तो यहाँ बच रहा है वन जीरो जीरो वन, मतलब फाइव आई। ऑप्शन बी जो हमारा है वो सही है फोर्टी फाइव का। ठीक है बच्चों, चलो आगे चलते हैं हम लोग। चलो देखो ये फोर्टी सिक्स कहता है A is two rowed square matrix, दो रो वाला स्क्वायर Matrix है और डिटर्मिनेंट ए सिक्स है, तो ए इंटू एडजॉइंट ए निकालना है। तो अपने को पता है ए इंटू एडजॉइंट ए क्या होता है, Determinant ए आई होता है। ठीक है, तो Determinant ए हमारा कितना है, और Determinant ए हमारा सिक्स है और आई हमारा हो गया वन जीरो जीरो वन। तो फाइनली आंसर आ रहा है सिक्स जीरो जीरो सिक्स। तो ऑप्शन जो हमारा ए है, फोर्टी सिक्स का जो ऑप्शन है हमारा वो ए है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आ, देखो कहता है A is a invertible square matrix, K is a non singular, K non singular a non negative है, कोई भी निगेटिव नंबर नहीं है, तो के ए इनवर्स क्या होगा? तो बहुत सिंपल बात है, के ए का इनवर्स इक्वल्स टू के का इनवर्स और ए का इनवर्स होता है। तो के का इनवर्स को वन बाई के लिख सकते हैं और ए इनवर्स लिख सकते हैं, है ना। ए इनवर्स तो अपने जगह पर है, तो one by K A inverse, option B हमारा सही है। ये फोर्टी सेवन हो गया। चलो फोर्टी एट, ये एक बड़ा सा क्वेश्चन है, ए इनवर्स है ना, निकालना है। तो चलो यहाँ सिखाते हैं बच्चों कि कितना इतना बड़ा का ना ए इनवर्स हम लोग जल्दी से निकाल सकते हैं। तो अपने को पता है ए इनवर्स में, तो सबसे पहले अपने को Determinant ए तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है, Determinant ए तो चाहिए ही चाहिए। तो ए इनवर्स इक्वल्स टू क्या आ रहा है, वन बाई Determinant ए चाहिए, तो Determinant ए निकालते हैं। तो अगर हम लोग Determinant ए निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, पहला रो से ही निकाल लेते हैं या दूसरा से एक जीरो है उससे भी निकाल सकते हैं। तो ये हो रहा है तुम्हारा दूसरा माइनस वन, अपना रो खत्म, अपना कॉलम खत्म, फोर टू जा eight plus one, eight plus one, चलो ये हो गया तुम्हारा। अगला माइनस जीरो, तो जीरो के साथ कुछ करना नहीं है। फिर लास्ट वाला ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, तो माइनस माइनस फिर से प्लस टू आ जाएगा। ये अपना रो और अपना कॉलम ये डिलीट करेगा। Three into minus one minus three minus four into minus two minus eight, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस एट, तो क्या आ गया minus nine plus five two जा टेन, तो वन आ रहा है। तो ये तो वन आ गया, पहला तो Determinant वन आ गया है ना। और बच्चों देखो एक यहाँ पे ट्रिक सिखाते हैं कि कैसे हम लोग जो है ना इसका जल्दी से निकाल सकते हैं इनवर्स। तो बहुत सिंपल है, थ्री फोर वन, देख लो थ्री फोर वन, हम एक दूसरा कलर से इसको लिख रहे हैं। यहाँ पर जो Matrix है हमारा वो लिख लो three four one one zero minus two और minus two minus one two. ये हमारा अभी थ्री बाई थ्री का Matrix है, ठीक है। इसको हमको फाइव बाई फाइव का बनाना है, तो फाइव बाई फाइव का बनाना है तो फिर से पहला रो, पहला कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम, फिर से अगला कॉलम लिख देना है, तो फिर से पहला में वापस आना है, तो थ्री वन माइनस टू, फिर अगला फोर जीरो माइनस वन। ये हमारा देखो पांच कॉलम बन गया। अब रो भी बनाना है पांच, तो फिर से वापस ऊपर वाला रो आ जाएगा, तो three four one three four, ठीक है, ये फोर है हमारा। फिर उसके बाद वाला second one zero minus two one zero. अब क्या करना है इसमें, फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को डिलीट कर लेना है। पहला रो हमारा किसी काम का नहीं और पहला कॉलम भी हमारा किसी काम का नहीं, इसको डिलीट कर दिए। और अब बहुत सिंपल बात है, इसको इससे मल्टीप्लाई करो जीरो और जीरो, और इसको इससे करो माइनस, तो माइनस माइनस टू है तो zero minus two minus two आ गया, ठीक है। और फिर रो को करना है कॉलम में, ये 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 पहला वाला किए, रो को कॉलम को करेंगे रो में लिखेंगे, ये हो गया। फिर ये इसको करेंगे, यहाँ रो को करेंगे कॉलम में लिखेंगे, टू टू जा फोर और माइनस टू, तो फोर माइनस टू टू, तो ये टू यहाँ लिखना है। बात समझ में आया बच्चों। फिर यहाँ से one into minus one minus one minus zero, तो ये रहा माइनस वन, ठीक है। फिर इसको इससे करो माइनस वन और माइनस एट माइनस नाइन, ठीक है, माइनस नाइन। फिर इसको करो थ्री टू जा six minus minus plus two eight, तो यहाँ आ गया एट। फिर यहाँ से minus eight minus minus plus three, तो माइनस एट और plus three, minus eight plus three minus five आ रहा है। फिर इसको इसके साथ माइनस एट माइनस जीरो, तो ये आ रहा है माइनस एट, ये one minus minus plus six, ये आ रहा है सेवन, और ये जीरो माइनस फोर, तो ये आ रहा है माइनस फोर। तो ये देखो वन बाय वन तो वन ही हो गया, तो ये तो कुछ है ही नहीं हमारे पास, वन बाय वन हो गया। तो minus two minus nine minus eight हमको ये लग रहा है टू एट सेवन, ठीक है बिल्कुल सी हमारा सही आंसर है, ठीक है बच्चों। तो ये टेक्निक था कि आपको जब ऑब्जेक्टिव आए तो आप तुरंत बना सकते हैं थ्री बाई थ्री का, अदरवाइज थ्री बाई थ्री का बनाने में बहुत टाइम लगता है, ठीक है बच्चों। तो ऑप्शन सी था। चलो आ, हम लोग आते हैं फोर्टी नाइन में। A is a square matrix, A plus A dash क्या होगा, तो देख लेते हैं। ए प्लस ए डैश, ठीक है, इसका डैश कर लो तो ये आ जाएगा A dash plus A dash का डैश, तो ए डैश तो ए होता है, ए डैश तो ए डैश हो गया, ए डैश का डैश ए होता है, इसको पलट के लिख लो ए प्लस ए डैश। तो क्या दिखा, ए प्लस ए डैश का डैश बराबर ए प्लस ए डैश, तो ये एक सिमेट्रिक Matrix है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है, ठीक है बच्चों। तो 49 का ऑप्शन सी हमारा सही है। चलो फिफ्टी आते हैं। ए माइनस ए डैश, इसका भी करके देख लो, ए माइनस ए डैश, इसका डैश निकालो तो ए डैश हो गया, माइनस ए डैश का डैश हो गया, तो ये है हमारा ए डैश और माइनस ए डैश का डैश ए आ गया, माइनस कॉमन निकाल लो, ए माइनस ए डैश, तो देखो यहाँ से क्या हो रहा है, ए माइनस ए डैश का डैश बराबर minus A minus A dash, तो ये स्क्यू सिमेट्रिक है। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है फिफ्टी का। चलो आगे बढ़ते हैं, फिफ्टी वन। अभी देखो कहता है A is a three rowed square matrix, तो determinant three A equals to K A, तो के का वैल्यू निकालना है। Determinant three A equals to K determinant A, बहुत सिंपल बात है बेटा। यहाँ पर क्या होता है बच्चों कि ये थ्री रोड है, मतलब इसमें तीन रो है, तीन कॉलम है, तो जितने रो होते हैं हर एक से अगर तीन निकालें तो हर एक से एक एक तीन निकाल सकते हैं। तो जितना रो रहेगा यहाँ पर तीन है तो हर एक से एक एक निकालेंगे, तीन रो है तो three into three into three बाहर आ गया, यहाँ बचा Determinant A, K into determinant A, तो Determinant A Determinant A cut गया, के का value three into three into three twenty seven. Option C हमारा सही आंसर है फिफ्टी वन का। चलो फिफ्टी टू आते हैं। Which one of the scalar matrix. Scalar matrix क्या होता है, डायगोनल एलिमेंट सेम, साफ दिख रहा है, देखो ये दोनों डायगोनल एलिमेंट सेम है, तो ये जो हमारा सी है वो क्या है हमारा स्केलर Matrix. चलो देखो ये फिफ्टी थ्री, ए दिया है बी दिया है और क्या बोल रहे हैं कि ए प्लस बी का whole square equal to A square है। चलो ए स्क्वायर बी स्क्वायर है, तो सबसे पहले तो देख लेते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर को हम लोग क्या लिख सकते हैं, दो बार लिख सकते हैं A plus B into A plus B, और यहाँ ए स्क्वायर प्लस क्या है हमारा बी स्क्वायर है। तो यहाँ से ए से मल्टीप्लाई करो, A dot A plus A dot B plus B dot A plus B dot B, और ये A square plus B square है। तो यहाँ से बी स्क्वायर बी स्क्वायर ये कट गया, यहाँ से ए स्क्वायर ए स्क्वायर ये कट गया, तो A B equals to minus B A हो रहा है। ठीक है, तो अपने को बस ये देखना है और सॉल्व करना है। तो ए बी पहले मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। ए है हमारा वन माइनस वन और टू माइनस वन, और यहाँ से हमारा बी देखो A one B minus one, कर लो मल्टीप्लाई, तो A one into A A minus B, फिर one into one one minus minus plus one, फिर two into A two A minus B, फिर यहाँ से two minus minus plus one. तो इधर वाला साइड में क्या हो रहा है हमारा ए बी में A minus B two, two A minus B three. चलो अब बी ए वाला देखो, अब इसको पहले लिख लेते हैं A one B minus one, और इधर कर लेते हैं one minus one two minus one. ठीक है बच्चों, तो ए से वन को करेंगे ए आ जाएगा, यहाँ देख लो ए और वन इंटू टू टू, ठीक है, वन इंटू टू टू। तो अब देखो यहाँ से फिर पहला रो दूसरा column minus A minus one, ठीक है, फिर दूसरा रो पहला column B into one B और माइनस टू, फिर माइनस बी प्लस वन, ऐसा। तो इधर वाला चीज़ हो रहा है A plus two minus A minus one, ठीक है, और इधर आ रहा है बी माइनस टू और माइनस बी प्लस वन। अब इसको और यहाँ देखो माइनस है तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, माइनस लगा देंगे, ठीक है बच्चों। तो अब देखो हमारे पास क्या आ रहा है, A minus B two, two A minus B three, और जब माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा minus A minus two, A plus one minus B plus two, B minus one, ऐसा आ गया। चलो अब सॉल्व करते हैं इसको जल्दी से। तो इसको आसान हो रहा है यहाँ से ये सॉल्व करना। तो two equals to A plus one, तो ए का वैल्यू कितना आ रहा है, वन आ रहा है, ठीक है, ए का वैल्यू कितना आ रहा है, वन, और बी वाला यहाँ से आसानी से निकल जाएगा। तो b minus one equals to three, तो बी का वैल्यू क्या आ रहा है, फोर आ रहा है, बी का वैल्यू फोर आ रहा है। अब रख के देख लो क्या ये सेटिस्फाई होता है। ए का वैल्यू अगर हम लोग यहाँ पे वन रखते हैं तो minus one minus two minus three, और यहाँ पर one minus four minus three, सही है, आ, हो गया सेटिस्फाई बी का वैल्यू, सही है हमारा। तो आंसर जो हमारा है ए का वैल्यू वन, बी का वैल्यू फोर, ऑप्शन जो हमारा है ए का वैल्यू वन, बी का वैल्यू फोर, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर, ठीक है बच्चों। तो ये था हमारा फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन। तो आज हम लोगों ने Matrix और डिटर्मिनेंट के सारे क्वेश्चंस फिनिश कर लिए और आई थिंक आप लोग को समझ में भी अच्छे से आ गया होगा। तो आप लोग इसको प्रैक्टिस करो और अगले वीडियो में हम लोग अगले चैप्टर के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।